Gulab jamun खाना किसे पसंद नहीं होता? होली आने वाली है तो मुझे लगा चलिए gulab jamun बनाते हैं, पर इतना टाइम लगा के नहीं बनाएंगे, झटपट से gulab jamun बनाएंगे। तो मैंने ले लिया ये एम टी आर का gulab jamun premix, सारे इंस्ट्रक्शन मेंशन है। तो आज मैं इसका हाफ पैकेट ही यूज़ कर रही हूँ। तो मैंने इसका जो मिक्सचर है वो ले लिया है। आपको दूध से या फिर पानी से इसका आटा लगाना है, मैंने दूध से इसका आटा लगाया है। आटा लगाने के बाद आटा एकदम सॉफ्ट सा लगाना है और आटे को 10 मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे, तब तक हम चाशनी बना लेंगे। एक कप चीनी में एक कप ही पानी डालना है और चीनी को सबसे पहले मेल्ट होने देना है। उसके बाद आप इसमें केसर के धागे डाल दीजिए, इलायची पाउडर डाल दीजिए और एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पकने दीजिए। चाशनी कैसी होनी चाहिए, जब आप फिंगर्स पे लो ना तो आपको ऐसे चिकना चिकना फील होना चाहिए, वैसे ही बने तो मतलब चाशनी बन के तैयार है। ढक्कन लगा के उसे साइड में रख देंगे। अब जो आटा हमने लगाया ना उसे अच्छे से मसलेंगे और उसके बॉल्स बना लेना है। बॉल्स में बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं रहने चाहिए। अगर आपको लगे कि क्रैक्स रह रहे हैं तो आप आटे को थोड़ा और स्मूथ कर सकते हो और फिर आप इसके बॉल्स बना लीजिए। घी गरम करना है, हल्का सा घी गरम हो जाए ना तब हम इसमें ये बॉल्स डालेंगे और इन्हें हम कम आंच पे ही फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से घुमाते हुए फ्राई करेंगे ना तो बहुत ही आराम से ये फ्राई हो जाएंगे। मैंने भी प्रीमिक्स का पहली बार ही ट्राई कर रही हूँ तो वही आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसा बनता है, क्या बनता है। तो पहले मैंने जो बनाया था ना वो चाशनी में डालने के बाद फूल के डबल हो गए, तो अगली बार फिर मैंने छोटे-छोटे बनाए। अब इनको चार से पाँच घंटे के लिए चाशनी में ही रहने देना और यहाँ पे हमारे gulab jamun बन के तैयार है, बहुत टेस्टी बने थे।